हेलो एवरिवान वेल्कम बैक तो मैं चैनल मैं हूर उपाली और आप देख रहे हो रुपा स्टोर आज मैं ये फाइकस प्लान के बारे में शेयर करूंगी आपके साथ मुझे इसकी बोंजे बनानी है फिलाल तो मैं इसको प्रोनिंग कर रहे हूं इसकी आप देख सकते हो जितनी भी साइट ब्रांचस है मैं उसको कट कर लूगी अच्छ से और इसको मुझे फेकना नहीं है इसको ग्रो करना है ये बहुत ही अच्छ से ग्रो हो जाता है थ्री टू विक्स में इसकी रूट साते है अभी तो बहुत टाइम है बनाने के लिए फिलाल मैं इसको अच्छ से प्रोनग कर लूगी और आप देख सकते हूं मैंने साइट ब्रांचस सारी कट कर लिया है मुझे उपर से बॉल जैसा शेप देना है इसको इसलिए मैं इसको शेप देने की कोशिश कर रही हूं बॉल जैसा जब भी इसकी ग्रोथ अच्छ से हो जाएग इसको मैं अभी ग्रो कर लूगी फाइकस में बहुत सारी वराइटी जाती है गाइस उसमें से एक वराइटी मेरे पास है और यह बहुत ही अच्छ से सवाइव करता है अगर आप वीक में या दू वीक में पानी देते हो उसे तो भी अच्छ से चलता रहता है और इसकी जो में यह बहुत ही शाइनी होती है इसलिए यह यह बहुत ही ब्यूटीफल लगता है अपने गार्डन में अगर आप इसी ग्रो करते हो तो इसकी जो ब्रांच है यह एक दू इंच अंदर मिट्टी में दबाने होती है और इसलिए मैं इसकी जितनी भी मीच्छ वाली पत्या ह इसको मैं हटाने वाली हूँ, हटा रही हूँ, यह आप देख सकते हूँ, बहुत ही चोटी-चोटी कटिंग्स लिए हैं मैंने और इसको भी में ग्रो करूंगी और इसकी अपडेट में आपके साथ जरूर शेयर करूंगी, आप आगे तक वीडियो देखते रही हैं, क्योंकि बहुत ही लंबी होने वाली है, यह देखे कि छोटी कटिंग्स है, इसको भी में ग्रो करूंगी और इसकी ही रूट्स में आपको दिखाऊंगी आगे, आप जानते हैं, जब भी आप कटिंग लगाओ तो मिट्टी में बहुत ज़्यादा पानी देना है, जब तक नीचे से पानी बाहर में निकल आता है, यह देखे, आप दिखारी हो मैं आपको, जब भी आप कटिंग लगाओ तो पानी आपको उतना देना है गंब्ले में जब तक ड्रेनेज होल में से पानी बाहर में निकल आता है, और मिट्टी बहुत अच्छे से सॉट हो जाती है, और जब भी रूट आएंगी तब में अलग इसकी पॉट बनाओंगी अलग से और इसमें शुट करूँगे, यह देखे, काफी चोटी-चोटी कटिंग में ने सारी कटिंग एक ही पॉट में लगा दिया है, और अभी देखे, उसका रिजल्ट यह देखे, त्री वीक्स के बाढार मलत्यां है, कितने शांप्ति कर रही है, यह देखे, सारी प्तिया जो है, नई, नई पत्या समझ में आई जाती है यह देखिए कितनी चोटी पत्या है यह देखिए अभी आने स्टार्टल गए और नीचे से भी बहुत सारी ब्रांच निकल आई थी बट मुझे वहां पर कोई ब्रांच नहीं चाहिए था मुझे उपर से बॉल जैसा शेफ देना इसलिए मुझे कोई नीचे ब्रांच नहीं चाहिए तो मैं उसे कट कर दिया और अगर आपको कोई ब्रांच नहीं चाहिए थी तो उसे आप निकाल दे क्योंकि जहां पर ग्रोग करना होता है जहां पर लीव आने रहती है वहां पर जल्दी लीव आने शुरू हो जाती है यह दिखिए मैं मैं आपको दिखा रहे हूं वहां पर दो बार लिव्स आ चुकिती है और इसको मैंने हटा दिया ताकि वह बोन्जाय जेसा लुक लगे आगे जाके मैं इसकी बोन्जाय बनाने वाली हूं वह भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी जरूर यह देखिए मेरा फाइकस प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है यह जो स्टेम है आप देख सकते हैं वह रहने दूरी में वह काफी अच्छा लूक आता है उसका और अच्छे से बहुत बहुत रिचा शेप आजाएगा इसको यह देखिए चलिए अभी देखते हैं जो कटिंग्स मैंने लगाई थी वो उसका रिजल्ट कहा तक पहुचता है उसकी जो रूर्स आई है वो आई है कि नहीं हम देखेंगे अभी लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाँगी यहां पे भी जो नही पत्तिया है वो दीख रही है यह जो यह जो आप देख रहे हो यह नही पत्तिया है और यह भी पत्तिया की शुरुवत है यह देखे यहां पे भी एक नही पत्तिया आ चुकी है अब भी हम रूप्स देखेंगे कैसी है इसकी रूप्स आई है कि नहीं मैं आपको एक कटिंग निकालके दिखाऊगी सारी cuttings मैंने एकी डिबे में लगा दिया थे एकी container में लगा दिया थे और इसकी जो यह देखिए छोटी cutting लगाए थे उसकी भी roots और इसकी leaves है वो आ रही है और यह देखिए कितनी छोटी cutting है एक इंच भी नहीं है तो भी इसकी roots देखिए आप बहुत अच्छे से आई है यह देखिए आप देख सकते हो इससे एक cutting से हमारा नया पोधा बन जाएगा कितनी छोटी cutting है यह देखिए आप roots देख रहे हैं इसकी बहुत अच्छे से roots आई है वाव तो गाइस अगर आपको ficus की cutting लगानी है तो आप इस तरीके से cutting लगा सकते हो इस तरीके के आपको shape देना है तो आप bones ही बनानी है तो आप इसी तरीके से कर सकते हो और आपको अगर मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो मुझे like, subscribe करिए और bell icon को ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो का notification आपको मिल जाए यह थैंक यू पर वाचिंग